Hello friends, how are you? कैसे हैं आप सभी लोग? <clears throat> आज मैं <clears throat> प्रेजेंट करने आया हूँ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन, जो कि आप पढ़ चुके हैं क्लास एट्थ से, शायद नाइन्थ टेंथ में भी पढ़े हैं और कंपटीशन में भी ये है। और <clears throat> कंपटीशन में आपके S S C, C G L और एम टी एस सी और सी एच एस एल में ये सब नॉर्मल लेवल का आता है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं आता है। तो हम इस पर थोड़ा सा लाइट डालेंगे, प्रकाश डालेंगे, नॉलेज को शेयर करेंगे आपसे। तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन क्या है? <coughs> ये, ये बस एक बोलने का तरीका है। जैसे मैंने कोई बात कही कि कल, जैसे किसी ने कोई बात कही कि मैंने कल एक चिड़िया को देखा था, तो उसी बात को जब मैं कहूँ तो जो है <coughs> अपने शब्दों में कहूँगा तो कुछ चीज़ें बदल जाती हैं, सेंटेंस वही रहता है, भाव वही रहता है, कहने का जो तरीका है, जो भी इसमें प्रोनाउंस चेंज होते हैं और टेंस चेंज होता है। टेंस उसने जो कहा वो, आ, उसका प्रेजेंट होगा, लेकिन हम जब कहेंगे तो उसको पास्ट में कहेंगे और कुछ वर्ड्स चेंज कर देंगे। तो इसको ही हम, अ, वो उसने जो कहा वो डायरेक्ट कहा और हम जब उसको बोलेंगे तो इनडायरेक्ट बोलेंगे। तो यही जो दो कहने के अलग-अलग तरीके हैं, यही डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन कहलाता है। तो लिखा हुआ है, English language has two ways to narrate the spoken words of a person. These two ways are as follows, direct speech, indirect speech. अब डायरेक्ट स्पीच में देखें, मिस्टर डेविड ने कहा I want to meet your parents. Mister David ने कहा कि मैं आपके माता-पिता से मिलना चाहता हूँ। अब उन्हीं की कही हुई बात को मैं कह रहा हूँ। मिस्टर डेविड ने कहा, Mister David said that he wanted to meet my parents. अब मिस्टर डेविड ने खुद जब कहा होगा तो अब उन्हीं बात को मैं जब कह रहा हूँ कि मिस्टर डेविड ने फला फला बात कही, तो उसमें देखिए आप क्या क्या चेंज हो गया। इसमें दैट लग गया, इन्वर्टेड कामा हट गया, इसमें आई की जगह ही आ गया, वांट, वांट का वांटेड हो गया और योर का माई हो गया। तो प्रोनाउंस चेंज हुआ, सब्जेक्ट चेंज हुआ और कई चीज़ें इसमें चेंज हो रही हैं। तो यही सब चेंजिंग रूल हमको समझना है। तो सबसे पहले <coughs> हमें ये जानना होगा कि क्या-क्या चीज़ें इसमें हटती हैं। तो सबसे पहले इन्वर्टेड कामा हट जाता है, हम आगे स्लाइड में पढ़ेंगे। <coughs> अगली स्लाइड, अगली स्लाइड में देखते हैं। जैसे <coughs> डायरेक्ट स्पीच है, Mister John said I bought a book for you. तो मैं जब उनकी बात को कह रहा हूँ, Mister John said that he had bought a book for me, you की जगह मी आ गया, बॉट की जगह हैड बॉट आ गया, आई की जगह ही आ गया। तो ये सब चीज़ें चेंज हो रही हैं।
<clears throat> तो जो पहले का पार्ट है, जैसे मिस्टर जॉन सेड, फिर आगे इन्वर्टेड कामों में बंद है, जो बॉडी वाला पार्ट है जो उन्होंने कहा, वो रिपोर्टेड स्पीच कहलाता है। और इधर जो है वो रिपोर्टिंग वर्ब है और रिपोर्टर मिस्टर जॉन रिपोर्टर हो गए, सेड जो है रिपोर्टिंग वर्ब हो गई और आगे का रिपोर्टेड स्पीच हो गया। तो इस नाम से हम इसे पुकारेंगे। चलिए अगली स्लाइड में भी हम देख रहे हैं, he said I am going to school, तो इसमें दैट लग गया और एम का वाज हो गया, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं स्कूल जा रहा हूँ। अब मैं जब उनके बारे में बताऊंगा तीसरे आदमी से, तो उन्होंने कहा कि वह स्कूल जा रहे थे, तो इसमें टेंस चेंज हो जाता है। <clears throat> चलिए अब रूल पर आते हैं, कैसे बदलता है इस रूल्स को हम जानेंगे बहुत ही आसान तरीके से। Words of the speaker, speaker के जो वर्ड हैं, जो रिपोर्टर है, are enclosed in inverted commas or quotation mark in direct speech, indirect speech. तो <coughs> ये जो इन्वर्टेड कामाज हैं ये हट जाते हैं जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं, तो इन्वर्टेड कामा हट जाएगा। रूल नंबर दो, जब भी हम इन्वर्टेड कामा हटाएंगे तो आपने देखा दैट लगा, एक वाक्य आपने देखा था, जैसे ये वाक्य है तो इसमें इन्वर्टेड कामा हट गया, सेड के बाद दैट लग गया, तो ये that conjunction लग गया बीच में। इसी तरह जब भी हम इन्वर्टेड कामा हटाएंगे तो ज़रूरी नहीं कि that he conjunction लगे, कोई और भी कंजंक्शन लगेगा, क्योंकि आगे का जो सेंटेंस है ये अभी सिंपल में है और सेंटेंस कई प्रकार के होते हैं, सिंपल में भी होते हैं, असर्टिव में, अफर्मेटिव, निगेटिव दोनों आ गए, और सेंटेंस जो है आपका इम्परेटिव भी होता है, मतलब आज्ञा सूचक या आपका रिक्वेस्ट वाले हो गए, और इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी होता है। इंट्रोगेटिव में भी आपके दो आ गए, मैंने वीडियो बनाई थी सेंटेंस पे, उसमें बताया था, एक यस नो वाले हो गए और एक आपका क्वेश्चन वर्ड वाला हो गया। तो आगे का डिपेंड करता है कि कंजंक्शन कैसा लगेगा, आगे का रिपोर्टेड स्पीच जैसा होगा वैसा ही बीच में कंजंक्शन लगेगा इन्वर्टेड कामा के हटने के बाद। तो लेकिन नॉर्मल सेंटेंसेज में हम दैट लगाते हैं। <clears throat> ठीक है दोस्तों, तो usage of that, the conjunction that is always used between reporting verb and reported speech in indirect speech. जब भी हम इन्वर्टेड कामाज हटाएंगे तो दैट लगाएंगे अगर सिंपल सेंटेंस है तो। Rule number three, change in tense of the reported speech. मैंने बताया था आगे का जो टेंस है, जैसे, जैसे एक वाक्य ये देखिए आप, I am going to school, नीचे है he was going to school, तो एम का वाज हो गया, तो पहले प्रेजेंट कंटिन्यूअस था, अब पास्ट कंटिन्यूअस हो गया, तो टेंस में चेंजेज हो जाता है। तो टेंस ये हम आगे आपको बताएंगे कि कैसे क्या चेंज होता है। अभी आप जो है जनरली सब चीज़ जानें कि क्या क्या इसमें होता है, क्या चीज़ें हटती हैं, क्या क्या होता है, क्या चीज़ें घटित होती हैं। रूल नंबर वन आपने समझा कि इन्वर्टेड कामा हटाते हैं। रूल नंबर टू आपने समझा कि हम हम्म, क्या करते हैं, कंजंक्शन लगाते हैं। कंजंक्शन में दैट भी आएगा, कंजंक्शन में आगे टू भी आता है और आस्क्ड भी आता है, सॉरी कंजंक्शन में कई चीज़ें आती हैं, इफ़ भी आता है, वेदर आता है। तो आगे हम आपको बताएंगे क्या-क्या चीज़ें आती हैं कंजंक्शन में। <coughs> रूल नंबर थ्री, तीसरा रूल है टेंस चेंज होता है। Change in tense of the reported speech, a change is made in tense of reported speech for changing a direct speech into indirect speech. If the reporting verb of first sentence of direct speech is either present tense or future tense, no change will be made in the reported speech for making indirect speech. ये क्या कह रहा है अभी मैं बता रहा हूँ। Only if the reporting verb of direct speech belongs to the past tense, changes will be made in tense reported speech for making indirect speech. ये, ये कह रहा है, जैसे कि ये सेंटेंस है आपका, Mister John said I bought a book for you. तो I bought a book, bought जो है वो हैड बॉट हो गया, लेकिन किसी किसी कंडीशन में बॉट हैड बॉट नहीं होगा। ऐसा कब होगा? जब जैसे मिस्टर जॉन सेड, इसमें रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, सेड है। अगर यही सेड जो है सेज होता, मतलब ये सेड जो है पास्ट टेंस में है, तो अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो तो आगे के टेंस में परिवर्तन नहीं होगा। अगर यही रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो आगे के टेंस में परिवर्तन होगा। रूल नंबर थ्री यही बोल रहा है। अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है, मिस्टर जॉन सेज है प्रेजेंट में, या फ्यूचर में है मिस्टर जॉन will say अगर है, तो फ्यूचर और प्रेजेंट दोनों में अगर है रिपोर्टिंग वर्ब तो आगे के टेंस में परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन प्रोनाउंस में परिवर्तन होगा। तो रूल नंबर थ्री ये है आपका, ये रूल नंबर थ्री बोल रहा है। रूल नंबर चार, changes in pronoun. The pronoun or subject of reporting speech is sometimes changed according to the pronoun or object of the reported verb. तो दोस्तों जितने भी प्रोनाउन है, पजेसिव प्रोनाउन है, चाहे वो नॉमिनेटिव केस के हों, चाहे ऑब्जेक्टिव केस के हों, चाहे पजेसिव केस के हों, चाहे वो संबंध कारक वाले प्रोनाउन हो, चाहे वो कर्ता कारक वाले प्रोनाउन हो, चाहे वो कर्म कारक वाले प्रोनाउन हो, वो सारे प्रोनाउन जो है एक रूल के अनुसार बदलते हैं, वो आगे हम आपको बताएंगे। <coughs> जैसे अब एग्जाम्पल्स लेते हैं। He said I eat two apple, तो इसमें देखिए प्रोनाउन कैसे चेंज हो रहा है। He said I, he said that और आई का ही हो गया, देखिए प्रोनाउन चेंज हो गया, ईट का एट हो गया। तो बहुत सारे रूल हैं, इन्वर्टेड कामा हटता है, फिर कंजंक्शन लगता है, और उसके बाद जो है आपका टेंस बदलता है, फिर चौथा रूल है प्रोनाउंस बदलता है। तो इन सभी सेंटेंस में आप देख रहे हैं प्रोनाउंस बदला है, यही चीज़ दिखाई गई है।
Rule number five, change in time. If there is mentioned in the sentence of direct speech, the time will be changed in indirect speech. There are certain rules changing the time. Time, <coughs> time वाला कोई वर्ड हो, एडवर्ब हो, जैसे there are certain rule changing in time, जैसे नाउ है, अगर सेंटेंस में नाउ आया है तो वो देन चेंज हो जाएगा। जब हम उसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो देन हो जाएगा। अगर डायरेक्ट स्पीच वाले सेंटेंस में नाउ है तो वो देन हो जाएगा। टुडे अगर है तो दैट डे हो जाएगा। टुमारो है तो द नेक्स्ट डे या द फॉलोइंग डे हो जाएगा। यस्टरडे है तो द प्रीवियस डे या द डे बिफोर हो जाएगा। तो ये कुछ वर्ड चेंज हो जाते हैं। <coughs> जैसे आप देख रहे हैं एग्जाम्पल्स में, she said I am buying a laptop today, तो इसका इनडायरेक्ट बना है she said that he, she, देखिए प्रोनाउन चेंज हुआ, वाज बाइंग अ लैपटॉप, और टुडे का दैट डे हो गया। तो कुछ वर्ड्स भी चेंज होते हैं। तो इसमें बहुत से नियम हैं, इन्वर्टेड कामा हटता है, कंजंक्शन लगता है, टेंस में परिवर्तन होता है, प्रोनाउंस में परिवर्तन होते हैं और कुछ वर्ड्स भी चेंज हो जाते हैं जो टाइम को बताते हैं। तो दोस्तों इसमें हम इंट्रोडक्शन हमने आपको दिया कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या होता है और डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जाते समय हम किसी दूसरे की बात को अपने शब्दों में जब कहते हैं तो कैसे हम प्रोनाउंस में चेंज करते हैं और आपका वर्ड्स में चेंज करते हैं, टेंस में चेंज करते हैं और कंजंक्शन लगाते हैं। ये सब चीज़ें हम अगले पार्ट में जानेंगे कि कैसे परिवर्तन होता है और क्या परिवर्तन होता है। हम डिटेल में एग्जाम्पल के साथ आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।